ईरान और इजरायल के बीच घमासान छिड़ा हुआ है। दोनों देश एक दूसरे पर मिसाइल और रॉकेट दाग रहे हैं। कहा तो ये भी जा रहा है कि कहीं ये तीसरे वर्ल्ड वॉर की शुरुआत तो नहीं। इसी बीच इजरायली पीएम Benjamin Netanyahu का एक वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। इस वीडियो में नेतन्याहू भागते हुए दिख रहे हैं। जरा आप भी देखिए ये वीडियो। दावा ये किया जा रहा है कि ये वीडियो एक बंकर का है और इजरायली पीएम ईरान के हमलों के बीच जान बचाने के लिए भागते हुए बंकर में जा रहे हैं ताकि वो एक सुरक्षित जगह पर पनाह ले सकें। बता दें कि बंकर वो अंडरग्राउंड जगह होती है जिसे युद्ध, प्राकृतिक आपदा या इस तरह की इमरजेंसी वाले हालातों में इस्तेमाल किया जाता है। ये जमीन के नीचे होने की वजह से सुरक्षित मानी जाती है और इसे इस तरीके से बनाया जाता है कि जिससे इसे आसानी से भेदा ना जा सके। इन बंकरों में जरूरतों के सभी सामान मौजूद होते हैं ताकि इमरजेंसी की स्थिति में कई दिन तक बंकर में रहा जा सके। एक तरह से ये सभी जरूरी सुविधाओं से लैस अंडरग्राउंड जगह होती है जिसे सुरक्षित माना जाता है। हालांकि इस वीडियो को लेकर कई और दावे भी सामने आ रहे हैं। कहा यह भी जा रहा है कि ईरान के लगातार हमलों से बचने के लिए नेतन्याहू देश छोड़कर भाग रहे हैं और अंडरग्राउंड रास्ते से वो गुपचुप तरीके से देश छोड़कर जा रहे हैं। रिमशा फातिमा नाम के एक एक्स यूजर ने लिखा कि ईरानी मिसाइल हमले के बाद लाखों फिलिस्तीनियों की जान लेने वाला नेतन्याहू तेल अवीव में बंकर ढूंढने के लिए भाग रहा है। तो वहीं एक और यूजर का कहना है कि अब नेतन्याहू भाग रहा है, शायद छुपना चाहता है, संकट में है। तो वहीं एक यूजर ने तो प्लेन का ट्रैकिंग मैप ही शेयर कर दिया। धर्मेश दीक्षित नाम के एक्स यूजर ने लिखा कि रिपोर्ट आ रही है कि इजरायल के प्रधानमंत्री नेतन्याहू देश छोड़कर उड़ गए हैं। ईरान की तरफ से मिसाइल और ड्रोन हमले के खतरे को देखते हुए अमेरिका ने चेतावनी दी थी। ईरान बदला लेने के लिए पूरी तैयारी करके बैठा है। जब ये वीडियो इन तमाम दावों के साथ सोशल मीडिया पर वायरल होने लगा तब हमारी dblive की टीम इस वीडियो की पड़ताल करने में जुट गई और पड़ताल के दौरान हमें Benjamin Netanyahu का एक ट्वीट मिला। ये ट्वीट नेतन्याहू ने चौदह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को किया था। ट्वीट में लिखा था, मुझे आपके लिए दौड़ने पर हमेशा गर्व होता है। और अब इस वीडियो को दो हज़ार चौबीस में ईरान विवाद के बाद अलग अलग दावों के साथ वायरल किया जा रहा है। बता दें कि हाल ही में ईरान और इजरायल के बीच छिड़े विवाद के चलते लोग इन झूठे दावों को सच मान बैठे थे और इसी चक्कर में इस तीन साल पुराने वीडियो को बिना जांचे परखे शेयर कर रहे थे। हम आपको भी यही सलाह देंगे कि सोशल मीडिया पर बिना फैक्ट चेक किए किसी भी जानकारी को आगे ना भेजें, क्योंकि वो फेक भी हो सकती है। इसी तरह की तमाम वायरल वीडियोस के लिए देखते रहिए dblive. नमस्कार।